हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। मैं सतीश कुमार। आज मैं Class-12th के MATRICES के पार्ट नंबर टू लेकर आया हूं, जिसमें मैं एक्सरसाइज नंबर 3.1 के कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, तो इससे पहले इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबावें ताकि अगला वीडियो आप तक जल्द ही मिल जाए। तो देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, आव्यूह A equal to two thirty five root under three five minus two one nineteen five upon two minus five seven minus twelve और सेवनटीन है के लिए ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है यहाँ पर देखिए, तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, एक MATRICES जो है लिख लेते हैं, यानी A one one, A one two, A one three, A one four, clear. A two one, A two two, A two three, A two four, A three one, A three two, A three three, A three four, clear है। यहाँ पर देखिए क्या हो गया, ये हो गया इसका रो, ठीक है, तीनों क्या हो गया रो, आर वन, are to और आर थ्री, क्लियर। यहाँ पर देखिए ये क्या हो गया, कॉलम हो गया, यानी C one, C two, C three, ये हो गया सी फोर, क्लियर। तो कितना कॉलम है, फोर कॉलम है और थ्री रो है। तो इसका जब कोटि कहेगा, कोटि तो निकल जाएगा कितना, थ्री गुने फोर हो जाएगा इसका कोटि। इसका कोटि क्या हो जाएगा, थ्री गुने फोर हो जाएगा, ठीक है। अब कहता है कि अवयवों की संख्या, तो अवयवों की संख्या क्या होता है, इसी को गुना कर दे, चार तिया बारह है, तो लेकिन गिन भी सकते हैं one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, यहाँ भी उसी तरह है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए कह रहा है कि तीसरा में अवयव यानी ए वन थ्री ज्ञात करना। यहाँ पर देखिए क्या है, A one one, A one two, A one three है, तो यहाँ पर देखिए ये क्या हो जाएगा, A one one, A one two और ए वन थ्री हो जाएगा, यानी ए वन थ्री इक्वल टू क्या हो जाएगा, नाइनटीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दूसरा कह रहा है कि ए टू वन कह रहा है, तो यहाँ पर देखिए ए टू वन यहाँ पर है, तो क्या हो जाएगा, ये जो हो गया ये वाला पार्ट क्या हो गया, ए टू वन हो गया, जो कि थर्टी फाइव है, तो थर्टी फाइव हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। फिर अगला देखिए, फिर कह रहा है कि ए थ्री थ्री ज्ञात करने के लिए ए थ्री थ्री, तो यहाँ पर देखिए ए थ्री थ्री जो है कहाँ पर है, ए वन वन है ना यहाँ से, तो क्या हो जाएगा ए थ्री थ्री यहाँ पर है, तो देखिए ए थ्री थ्री क्या हो गया, यानी माइनस फाइव, यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस फाइव। फिर कह रहा है कि A two four, A two four, तो ए टू फोर कहाँ पर है, ए टू फोर यहाँ पर है, तो ये वाला ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व, क्लियर है। फिर देखिए कह रहा है कि ए टू थ्री कह रहा है, तो ए टू थ्री, तो ए टू थ्री देखिए कहाँ पर है, ए टू थ्री यहाँ पर है, तो ई हो जाएगा यानी फाइव अपॉन टू हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। देखिए अब क्वेश्चन नंबर टू, यदि किसी आव्यूह में 24 अवयव हैं तो इसकी संभव कोटियां क्या है, यदि इसमें 13 अवयव हो तो कोटियां क्या होगी। देखिए इसमें कुछ नहीं करना है, आंसर देखिए इसका ट्वेंटी फोर दिया गया है, तो one into twenty four, twenty four into one, twelve into two, two into twelve, eight into three, three into eight, six into four, four into six. देखिए ये सब क्या हो गया, ट्वेंटी फोर जो है इसकी कोटियां हो गया। उसके बाद थर्टीन पूछ रहा है, तो one into thirteen, thirteen into one, देखिए इसका दो कोटियां। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है थ्री में, यदि किसी आव्यूह में एटीन अवयव हो तो इसकी संभव कोटियां क्या है, यदि इसमें फाइव अवयव हो तो क्या होगा। तो देखिए इसमें भी कुछ नहीं करना है, एटीन है, one into eighteen, eighteen into one, nine into two, two into nine, six into three, three into six, ठीक है। तो देखिए वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, इसका क्या हो गया, सिक्स कोटियां हो गई। उसके बाद देखिए इसमें फाइव है, फाइव को क्या लिख सकते हैं, वन इंटू फाइव और फाइव इंटू वन, देखिए ये भी क्या हो गया, इसकी कोटियां हो गया हो गया। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, एक दो गुने दो आव्यूह ए ए आई जे की रचना कीजिए जिसके अवयव निम्नलिखित प्रकार से प्रदत्त है। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर वन इसमें क्या है, A I J equal to I plus J का होल स्क्वायर अपॉन टू। तो यहाँ पर देखिए कह रहा है कि टू गुने टू आव्यूह, तो देखिए मान लेते हैं एक माना कि यानी ए जो है A one one, A one two, A two one, A two two, ठीक है। यानी दो गुने दो आव्यूह का क्या बन गया, एक MATRICES बन गया। अब यहाँ पर देखिए इसको हम निकालना है सबका मान, तो क्या करेंगे, A one one equal to, clear, तो इसमें क्या करेंगे, आई के जगह पर वन प्लस जे के जगह पर भी वन, इसका होल स्क्वायर है अपॉन टू। इसको जब हम हल करते हैं क्या हो जाएगा, टू का स्क्वायर अपॉन टू, तो ये हो जाएगा फोर अपॉन टू कट जाएगा, यहाँ पर कितना बचेगा टू। अब देखिए निकालते हैं वन टू, यहाँ पर देखिए वन प्लस टू का whole square upon two equal to क्या हो जाएगा, यहाँ थ्री का स्क्वायर अपॉन टू, यहाँ हो जाएगा नाइन अपॉन टू। क्लियर। अब देखिए ए टू वन का निकाल रहे हैं तो क्या हो जाएगा, आई के जगह पर टू टू, उसके बाद जे के जगह पर वन, इसका स्क्वायर करेंगे अपॉन टू, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर थ्री का square upon two equal to nine upon two. ठीक है, अब देखिए अगला क्या है, टू एट टू टू। अब यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, आई के जगह पर टू, जे के जगह पर भी टू, इसका स्क्वायर करेंगे अपॉन टू, क्या हो जाएगा फोर का स्क्वायर अपॉन टू, यानी हो जाएगा सिक्सटीन अपॉन टू, काट देंगे कितना हो जाएगा एट। क्लियर है, तो निकल गया। अब देखिए इसमें ए MATRICES जो है इसमें डाल देते हैं, तो देखिए क्या है, ए वन वन के जगह पर टू है और ए वन टू के जगह पर नाइन अपॉन टू है। फिर देखिए ए टू वन के जगह पर कितना है नाइन अपॉन टू और ए टू टू के जगह पर कितना है एट। ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। फिर देखिए अगला क्या है कि A I J equal to I upon J है, तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, इससे निकालते हैं ए वन वन, ठीक है, I equal to one upon one, तो क्या हो जाएगा वन। अब देखिए यहाँ पर ए वन टू क्या हो जाएगा, यानी वन अपॉन टू। क्लियर। अब देखिए A two one, A two one हो जाएगा तो यहाँ आई के जगह पर टू लिखेंगे और इसके जगह पर वन, तो क्या हो जाएगा टू। फिर देखिए ए टू टू, तो क्या हो जाएगा ए टू टू, दोनों जो है आई का भी टू और जे का भी टू, कट जाएगा, कितना बचेगा वन। तो इसका जो हो जाएगा यानी MATRICES जो हो जाएगा क्या, यानी वन और हाफ, फिर देखिए टू और यहाँ पर वन, ये हो गया इसका। फिर देखिए अगला क्या है, ये इसका हो गया। फिर अगला A I J equal to I plus two J का होल स्क्वायर अपॉन टू है। देखिए यहाँ पर ए वन वन निकाल रहे हैं तो क्या हो जाएगा, आई के जगह पर वन और टू इंटू फिर जे के जगह पर भी वन, इसका क्या है स्क्वायर है अपॉन टू। जब इसका हम हल कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, यानी थ्री का स्क्वायर अपॉन टू हो जाएगा नाइन अपॉन टू। क्लियर। फिर देखिए A one two, A one two है तो आई के जगह पर one plus two into J के जगह पर टू अपॉन टू इसका स्क्वायर है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर फोर और एक कितना फाइव का स्क्वायर अपॉन टू, तो हो जाएगा आपका यानी ट्वेंटी फाइव अपॉन टू। फिर देखिए A two one equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए यानी आई के जगह पर टू लिखेंगे प्लस टू इंटू इसमें जे के जगह पर वन अपॉन टू, इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर रूट डालेंगे। फिर देखिए क्या हो जाएगा, यानी टू प्लस टू कितना हो जाएगा फोर का स्क्वायर अपॉन टू, तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन अपॉन टू, कट जाएगा तो कितना हो जाएगा एट। क्लियर। फिर देखिए ए टू टू, इसका निकालते हैं तो आई के जगह पर भी two plus two into J के जगह पर भी टू का होल स्क्वायर अपॉन टू। यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, यानी टू आई दोनों को जब गुना करेंगे कितना जाएगा फोर, यानी फोर और टू कितना सिक्स का स्क्वायर अपॉन टू, तो कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स अपॉन टू, काट देंगे कितना हो जाएगा अठारह। अब यहाँ पर देखिए ये MATRICES क्या हो जाएगा इसका नाइन अपॉन टू, फिर देखिए ए वन टू आ जाएगा कितना ट्वेंटी फाइव अपॉन टू, फिर देखिए ए टू वन आ जाएगा एट, और उसके बाद ए टू टू आ जाएगा एटीन, ठीक है, ये इसका आंसर हो गया।
देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, एक तीन गुने चार आव्यूह की रचना कीजिए जिसके अवयव निम्नलिखित प्रकार से प्राप्त होते हैं। एक में क्या है, A I J equal to half mod minus three I plus J है। तो सबसे पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये क्या हो गया, ये हो गया रो और ये वाला कॉलम हो गया, ठीक है। तो मान लेते हैं एक आव्यूह A equal to A one one, A one two, A one three, A one four, A two one, A two two, A two three, A two four, A three one, A three two, A three three, A three four, ठीक है। तो अब हम ज्ञात करते हैं ए वन वन, तो ए वन वन ज्ञात करेंगे तो क्या लिखेंगे, यानी हाफ ये है और मॉड माइनस थ्री और आई कितना है वन है और जे कितना है वन है, तो इसमें देखिए पुट कर देते हैं। अब इसको जब हम हल करते हैं क्या हो जाएगा, half minus three plus one equal to half minus two equal to कितना हो जाएगा, ये माइनस टू है प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पर कट जाने के बाद यहाँ लिख सकते हैं two upon two equal to one, ठीक है। फिर देखिए ए वन टू, तो ए वन टू क्या हो जाएगा हाफ और यहाँ पर माइनस थ्री है ये है, आई के जगह पर वन डालेंगे प्लस जे के जगह पर टू डालेंगे, इसको सॉल्व कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा half into minus three plus two हो जाएगा half minus one equal to minus क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो यानी हो जाएगा हाफ। फिर देखिए A one three equal to half minus three into one plus three equal to half minus three plus three equal to half minus three plus three क्या हो जाएगा कट जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका जीरो। फिर देखिए अगला क्या है, A one four equal to half minus three into one plus four equal to half minus three plus four equal to half, ये हो जाएगा वन, क्या हो जाएगा यानी हाफ हो जाएगा। फिर देखिए ए टू वन है, ए टू वन तो यानी हाफ माइनस थ्री और आई के जगह पर कितना है टू है, तो इसमें देखिए हम टू पुट करेंगे प्लस जे के जगह पर वन है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा यानी हाफ माइनस सिक्स अब plus one equal to minus क्या हो जाएगा यानी हाफ माइनस फाइव क्या हो जाएगा half minus five equal to हो जाएगा फाइव अपॉन टू, तो माइनस फाइव क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, मॉड लगा हुआ। अब देखिए ए टू टू यानी half into three into two plus J के जगह पर क्या देंगे टू देंगे, यानी हाफ माइनस सिक्स और plus two equal to minus half into minus कितना हो जाएगा फोर, और ये देखिए फोर प्लस हो जाएगा तो यानी फोर अपॉन टू कट जाएगा, कितना बचेगा टू। क्लियर है। अब देखिए ए टू थ्री ले रहे हैं तो यानी कि हाफ क्या हो जाएगा माइनस थ्री इंटू टू डालेंगे अब प्लस थ्री, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर रहे हैं यानी हाफ माइनस सिक्स अब प्लस थ्री क्या हो जाएगा यहाँ पर हाफ माइनस थ्री माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा यानी थ्री अपॉन टू हो जाएगा। फिर देखिए A two four half minus three into two plus four equal to यानी हाफ माइनस सिक्स plus four equal to half क्या हो जाएगा half minus two minus two क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा यानी टू अपॉन टू कट जाएगा, कितना बचेगा वन। फिर देखिए ए थ्री वन ले रहे हैं, यहाँ पर ए थ्री वन से चल रहे हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा half minus three into three plus one equal to half, mod लगाएंगे कितना हो जाएगा माइनस नाइन और plus one equal to half minus eight equal to eight upon two काट देंगे कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा, काहे कि मोड लगा हुआ है तो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। फिर देखिए ए थ्री टू यानी half minus three into three plus two equal to half minus nine plus two equal to क्या हो जाएगा half into minus seven minus क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा यानी सेवन अपॉन टू। फिर देखिए A three three half
Minus three into three plus three, ठीक है, इक्वल टू क्या हो जाएगा फिर हाफ माइनस नाइन और plus three equal to half minus six, ये क्या हो जाएगा यहाँ पर सिक्स अपॉन टू, काट देंगे कितना बचेगा थ्री। फिर देखिए ए थ्री फोर यानी half minus three into three plus four equal to one upon two minus nine plus four equal to half minus कितना हो जाएगा five equal to five upon two, काहे कि माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सब का मान हम निकाल चुके हैं। जब सब का मान निकाले हैं तो क्या निकालेंगे यानी ए, तो देखिए ए निकालेंगे, इसमें पुट कर रहे हैं काहे कि ये MATRICES चाहिए। तो ए का मान कितना है, ए वन वन के जगह पर वन, उसके बाद कितना है हाफ, उसके बाद कितना है जीरो, और फिर उसके बाद कितना है फिर हाफ है, ठीक है। फिर देखिए ए टू वन कितना है फाइव अपॉन टू, फिर देखिए ए टू टू कितना है टू, फिर देखिए अगला ए टू थ्री कितना है थ्री अपॉन टू, फिर देखिए ए टू फोर कितना है वन है, फिर देखिए ए थ्री वन कितना है फोर है, फिर देखिए ए थ्री टू कितना है सेवन अपॉन टू है, फिर देखिए ए थ्री थ्री कितना है थ्री है, और ए थ्री फोर कितना है फाइव अपॉन टू है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हुआ। अगला क्वेश्चन में A I J equal to two I minus J है, तो इसमें देखिए यहाँ पर ध्यान देना है क्या हो गया, ये रो हो गया और ये क्या हो गया कॉलम हो गया, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर तो मान लेंगे एक MATRICES यानी A equal to A one one, A one two, A one three, A one four, A two one, A two two, A two three, A two four, A three one, A three two, A three three, A three four, ठीक है। एक MATRICES मान लिए हैं, तो इसमें ज्ञात करना है ए वन वन याद करना है। तो ए वन वन क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए टू है, आई के जगह पर वन है और जे के जगह पर भी वन है, इसमें गुना करते हैं माइनस वन, तो क्या हो जाएगा two minus one equal to one, ठीक है। अब देखिए ए वन टू निकालते हैं तो टू, वन के आई के जगह पर वन माइनस टू क्या हो जाएगा टू में से टू जाएगा कितना जीरो। फिर देखिए ए वन थ्री तो यानी टू इंटू वन माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पर थ्री हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा टू में से थ्री गया कितना माइनस वन। फिर देखिए ए वन फोर लेते हैं तो यानी कितना हो जाएगा two into one minus four equal to कितना हो जाएगा two minus four equal to minus two. फिर देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा यानी टू
ए टू वन निकाल रहे हैं तो क्या हो जाएगा, यानी टू इंटू टू, आई के जगह पर टू डालेंगे, माइनस वन इक्वल टू कितना हो जाएगा, four minus one equal to three. फिर देखिए ए टू टू निकाल रहे हैं तो क्या हो जाएगा, यानी टू इंटू टू अब माइनस टू घटा देंगे, क्या हो जाएगा यहाँ पर four minus two equal to two. फिर देखिए ए टू थ्री निकाल रहे हैं तो टू आई के जगह पर टू अब माइनस थ्री, तो क्या हो जाएगा four minus three equal to one, ठीक है। फिर देखिए आगे निकाल रहे हैं ए टू फोर निकाल रहे हैं तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, यानी two into two minus four equal to four minus four, क्या हो जाएगा जीरो। फिर देखिए ए थ्री वन निकाल रहे हैं तो हो जाएगा आई के जगह पर थ्री लिखेंगे, यानी two into three minus one equal to क्या हो जाएगा six minus one equal to five. फिर देखिए ए थ्री टू निकाल रहे हैं तो क्या हो जाएगा यहाँ पर two into three minus two equal to यानी six minus two equal to four, ठीक है। ए थ्री थ्री निकाल रहे हैं तो टू इंटू थ्री माइनस थ्री क्या हो जाएगा six minus three equal to three. A three four निकाल रहे हैं तो क्या हो जाएगा टू इंटू थ्री और minus four equal to six minus four equal to two. Clear, सब निकाल लिए हैं। जब सब निकाल लिए हैं तो जो माने हैं MATRICES कितना माने हैं ए इक्वल टू, अब यहाँ पर देखिए ए वन वन है, ए वन टू है, सबको लिख देते हैं तो क्या हो जाएगा, सबसे पहला क्या है ए वन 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 है, फिर देखिए ए वन टू जीरो है, फिर देखिए ए वन थ्री कितना आया है माइनस वन आया है, फिर ए वन फोर कितना आया है माइनस टू आया है, फिर देखिए two one two A two one कितना है, ए टू वन हो गया आपका थ्री तो थ्री लिखेंगे, ए टू टू कितना है टू है तो टू लिखेंगे, ए टू थ्री कितना है एक है तो एक लिखेंगे। अब उसके बाद देखिए ए टू फोर कितना है जीरो है तो जीरो लिखेंगे, ए थ्री वन कितना है फाइव है तो फाइव लिखेंगे, ए थ्री टू कितना है फोर है तो फोर लिखेंगे, ए थ्री थ्री कितना है थ्री है, उसके बाद देखिए ए थ्री फोर कितना है टू है, ठीक है। तो यही इस क्वेश्चन का आंसर यही होगा।
देखिए अब क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित समीकरणों से x, y तथा z के मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसमें question number one, matrix four three x five equal to matrix y z one five है। तो क्या करेंगे, देखिए दोनों बराबर है, दोनों का कोटि सेम है, ठीक है। इसमें भी दो रो दो कॉलम, इसमें भी दो रो और दो कॉलम है। तो यहाँ पर देखिए x और यहाँ पर देखिए बराबर हो गया, यानी ये हो गया ए टू वन, यहाँ पर भी ए टू वन हो गया, तो क्या हो जाएगा ये दोनों सेम हो जाएगा, तो यानी कि x बराबर हो जाएगा वन। फिर देखिए ए
वन वन है, यहाँ पर भी ए वन वन है, तो क्या हो जाएगा, ये दोनों भी बराबर हो जाएगा, तो यहाँ y का कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। फिर देखिए z, यहाँ पर देखिए z और यहाँ ये, तो क्या हो जाएगा, यानी z का भी वैल्यू क्या हो जाएगा आपका, थ्री हो जाएगा, ठीक है, तो बन गया। देखिए question two, matrix x plus y two five plus z x y equal to matrix six two five eight है, दोनों बराबर है, दोनों की कोटियां क्या है, समान है। तो यहाँ पर देखिए x plus y equal to six हो जाएगा, फिर देखिए एक्स वाई भी क्या हो जाएगा, यानी एट हो जाएगा, और फाइव प्लस जेड हो जाएगा कितना, फाइव। सबसे पहले यही लिख लेते हैं, five plus z equal to five, ठीक है, ये और इससे बराबर हुआ, तो देखिए क्या हो जाएगा, यानी जेड जो निकलेगा कितना, five minus five equal to z बराबर हो जाएगा आपका जीरो, यानी जेड निकल गया। अब चाहिए एक्स और वाई, तो देखिए यहाँ पर लिखते हैं x plus y equal to क्या हो जाएगा, सिक्स, समीकरण एक, ठीक है। फिर देखिए इससे बराबर करते हैं, यानी एक्स वाई इक्वल टू एट, यानी एक्स निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, एट अपॉन वाई, ठीक है। तो अब देखिए लिखेंगे कि समीकरण एक में x का मान रखने पर, ठीक है, तो देखिए यहाँ पर मान रख रहे हैं, यानी x plus y equal to six, x का मान क्या है, eight upon y plus y equal to six. अब देखिए इसको जब हम सोल्व करेंगे तो eight plus y square upon y equal to क्या हो जाएगा, सिक्स। जब इसको आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर जो हल करेंगे तो यानी eight plus y square equal to क्या हो जाएगा, सिक्स वाई, यानी y square minus six y क्या हो जाएगा, plus eight equal to zero. अब देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पर, इसको हम क्या करेंगे, खंडित करेंगे, तो यहाँ प्रथम पद के गुणांक और तृतीय पद को क्या करते हैं, गुणा करते हैं, यानी आठ। इसको तोड़ेंगे जब हम तो क्या तोड़ेंगे, यानी चार गुने दो, तो क्या होता है, चार दूना आठ, और जब इसको हम ऐड करेंगे तो सिक्स पुर जाएगा, यानी कि y square minus four y minus two y plus eight equal to zero, ठीक है। इसमें से y common लेंगे तो क्या हो जाएगा, y minus four minus two common लेंगे तो y minus four equal to zero minus y, y minus four, इसको कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर बचेगा क्या, y minus two equal to zero, y minus four equal to zero और y minus two equal to zero, तो y इक्वल टू हो जाएगा टू और फिर एक और होगा y इक्वल टू फोर। तो अब देखिए यहाँ पर जब निकल गया y और तो x निकालना है, लिखेंगे केस वन से, केस वन से जब हम चलेंगे तो क्या हो जाएगा, y का मान यदि हम फोर करते हैं यानी y equal to four डालते हैं इस समीकरण में तो क्या हो जाएगा, यानी x equal to eight upon four जब कट जाएगा तो क्या हो जाएगा टू। क्लियर, यानी x का मान टू आ जाएगा जब हम y का वैल्यू फोर डालेंगे। फिर देखिए केस टू में तो यहाँ y का जो वैल्यू है वो टू डालते हैं तो देखिए x equal to eight upon two जब कट जाएगा कितना हो जाएगा फोर, यानी x का वैल्यू क्या हो जाएगा फोर जब y का मान टू रहेगा तो। क्लियर है, इस क्वेश्चन का आंसर यही हुआ। देखिए अगला क्वेश्चन है थ्री में matrix x plus y plus z, x plus z y plus z equal to matrix nine five seven. ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, यानी x plus y plus z equal to nine. ठीक है, इसको हम समीकरण वन मान लेते हैं। ठीक है ना, अब देखिए x plus z दिया है, ये भी लिखते हैं x plus z equal to five और y plus z equal to seven दिया गया है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर x plus z यदि डालते हैं, x plus z यानी x और z समीकरण एक में डाल रहे हैं, समीकरण एक में x plus z का मान रखने पर, का मान रखने पर रख रहे हैं तो डायरेक्ट लिख सकते हैं y equal to हो जाएगा नाइन माइनस कितना है फाइव डाले हैं ना, तो फाइव डालते हैं घटा देते हैं, क्या हो जाएगा यानी y equal to four. ठीक है, y का वैल्यू निकल गया। फिर देखिए समीकरण एक में ही y plus Z का मान रखते हैं, का मान रखने पर रख रहे हैं तो क्या हो जाएगा यहाँ पर x निकल जाएगा, x equal to nine minus कितना है सेवन है, तो सेवन को घटाएंगे तो यानी कि हो जाएगा x equal to to, यानी x और y का मान पता चल गया तो x और y का मान समीकरण एक में रखते हैं, लिखेंगे समीकरण एक में x और y का मान रखने पर, y का मान रखने पर तो x और y का मान रखते हैं तो क्या हो जाएगा यहाँ पर two plus four plus z equal to nine, यानी z equal to हो जाएगा नाइन माइनस सिक्स जो कि कितना हो जाएगा थ्री, यानी z का जो वैल्यू हो जाएगा आपका थ्री हो जाएगा, x और y z तीनों निकल गया। देखिए अगला क्वेश्चन है सेवन में समीकरण a minus b two a plus c two a minus b three c plus d equal to minus one five zero thirteen matrix से ए बी सी तथा डी के मान ज्ञात करना है। तो देखिए इसमें कुछ नहीं करना है, दोनों का क्या है कोटियां समान है, तो देखिए क्या हो जाएगा, यानी कि देखिए ये
और ये दोनों क्या हो गया, सेम हो गया। तो यहाँ पर लिख सकते हैं यानी a minus b equal to minus one, समीकरण वन मान लेते हैं इसको। उसके बाद देखिए two a plus c equal to five, समीकरण दो। फिर देखिए two a minus b equal to zero, समीकरण थ्री। फिर देखिए अगला ये वाला इससे यानी three c plus d equal to क्या हो जाएगा थर्टीन, जो कि समीकरण फोर हो गया। तो इसमें देखिए ए बी सी और डी ज्ञात करना है, तो यहाँ पर देखिए समीकरण एक और हम तीन से चल रहे हैं। लिखेंगे कि from equation, from equation one and equation two, तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा a minus b equal to minus one, two a minus b equal to zero, ठीक है। ये दोनों को क्या करते हैं, घटा देते हैं। देखिए यहाँ पर प्लस हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, माइनस, ये दो कट गया, ये हो जाएगा minus a equal to minus one, तो ए इक्वल टू हो जाएगा आपका वन, यानी ए का जो मान है वो आ गया है, ठीक है। तो बी भी ज्ञात हो जाएगा। तो समीकरण लिख लेंगे, समीकरण एक में ए का मान रखने पर, ए का मान रखने पर तो रख देते हैं, तो a minus b equal to minus one, तो एक minus b equal to minus one, इसलिए b equal to minus one, one अब प्लस हो जाएगा, अगर इस साइड आएगा तो क्या हो जाएगा, यानी b equal to हो जाएगा आपका टू, यानी b का जो वैल्यू हो गया वो हो गया आपका कितना, टू हो गया, ठीक है। तो फिर देखिए अब कह रहा है c चाहिए, c चाहिए तो c को भी ज्ञात करते हैं। तो इसमें देखिए यदि हम समीकरण दो में a का मान रखने पर, a का मान रखने पर तो रख रहे हैं तो c ज्ञात हो जाएगा। देखिए यहाँ पर two a plus c equal to five, ठीक है। तो टू ए का मान कितना आया है, ए का मान आ गया है एक, तो एक से गुना कर देंगे plus c equal to five, यानी c equal to five minus two, यानी c का वैल्यू हो जाएगा आपका थ्री, ठीक है। अब देखिए d का रहा ज्ञात करने के लिए, d ज्ञात करने के लिए क्या हो जाएगा, समीकरण फोर में हम c का मान रखेंगे। लिख देते हैं कि समीकरण
फोर में सी का मान रखने पर, तो समीकरण देखिए क्या है, three C plus D equal to thirteen, इसलिए थ्री सी का वैल्यू कितना है, three plus D equal to thirteen, इसलिए nine plus D equal to thirteen, इसलिए डी बराबर थर्टीन माइनस नाइन, यानी डी का जो वैल्यू हो जाएगा वो हो जाएगा फोर। यानी देखिए यहाँ पर ए भी ज्ञात हो जाएगा, हो गया है, बी भी ज्ञात हो गया और सी भी देखिए यहाँ पर ज्ञात हो गया और डी भी ज्ञात हो गया। तो इस क्वेश्चन का आंसर यही है। देखिए अगला क्वेश्चन एट में A equal to A I J M N एक वर्ग आव्यूह है, यदि ए एम का जो वैल्यू है एन से छोटा है, बी में है एम का वैल्यू क्या है एन से ज़्यादा है, फिर देखिए सी का जो है एम और एन दोनों बराबर है, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर देखिए जब वर्ग आव्यूह हो, क्या हो, जब वर्ग आव्यूह हो तो इसका एम बराबर एन होगा, क्योंकि इसका जो है ना कॉलम और रो दोनों क्या होता है बराबर होता है, तो हम वर्ग आव्यूह कहते हैं, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा सी। ठीक है, फिर देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन में एक्स तथा वाई के प्रदत्त किन मानों के लिए आव्यूहों के निम्नलिखित युग्म समान है, निम्नलिखित युग्म समान है। तो इसमें x और y का मान कहता है कि निकालने के लिए, तो क्या ये संभव है या नहीं है। तो इसमें देखिए हम x निकालते हैं three x plus seven equal to zero, तो यहाँ पर थ्री एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा माइनस सेवन, इसलिए x equal to minus seven upon three, यानी x का वैल्यू देखिए यहाँ पर क्या आया है माइनस सेवन अपॉन थ्री है। फिर देखिए x का ही वैल्यू निकालते हैं, यानी two minus three x equal to four, यानी कि three x equal to four minus two minus three x equal to two, इसलिए x equal to two upon minus three. देखिए यहाँ पर जब युग्म बराबर होगा तो x का वैल्यू डिफरेंट नहीं आता, यदि डिफरेंट आ गया तो इसका जो मान निकालना क्या हो जाएगा संभव नहीं होगा यहाँ पर, इसलिए इसका बी is right answer होगा। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टेन में क्या है कि थ्री थ्री कोटि के ऐसे आव्यूहों की कुल कितनी संख्याएं होगी जिनकी प्रत्येक प्रविष्टि जीरो या एक होगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा,
कह रहा है कि तीन गो है, यहाँ one two three four five six seven eight nine, इसमें कितने अवयव होंगे, नाइन अवयव होंगे, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कि जीरो और क्या है दो, इसमें नाइन स्थान होगा, तो जीरो और दो कितने अवयव हैं, तो दो अवयव हैं, तो दो पर पावर कितना हो जाएगा नाइन, तो इसका मान हो जाएगा यानी टू पर पावर नाइन, ये हो जाएगा फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है।